हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं how to calculate dead और Live Load Of Beam या Slab. हम किस तरीके से एक बीम और स्लैब का सेल्फ वेट निकाल सकते हैं, इसके बारे में आज हम देखने वाले हैं। तो आप Video को पूरा एंड तक देखिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलिए आज का Video हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, डेड लोड क्या होता है सबसे पहले ये समझते हैं। डेड लोड होता है आपका self weight of any RCC element. जो भी आपका आरसीसी एलिमेंट है, beam, column, slab, lintel, anything, foundation वगैरह, उन सबका सेल्फ वेट, खुद का वेट क्या कहलाता है, डेड लोड। ठीक है ना। किस तरीके से निकाल सकते हैं, density equal to mass divided by volume. ठीक है, ये चीज़ आपको पता करना है। यदि आपके घर में कुछ भी एलिमेंट बन रहा है, बीम, कॉलम, स्लैब, तो उसकी हम किस तरीके से डेड लोड निकाल सकते हैं, इसके बारे में आप पता कर सकते हैं। तो देखिए, एक एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं हम कि साइज ऑफ बीम आपको दी गई है तेईस बाय तीस सेंटीमीटर की, लेंथ ऑफ बीम इज पाँच मीटर। ठीक है ना, एक ये सिर्फ एग्जाम्पल है। ठीक है ना। अब देखिए, लेंथ है आपकी पाँच मीटर, विड्थ है आपकी तेईस सेंटीमीटर। तेईस सेंटीमीटर मतलब zero point two three metre. ठीक है, और डेप्थ है आपकी थर्टी सेंटीमीटर, तो मीटर में इसको कन्वर्ट करने के लिए हमने हज़ार हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, तो zero point three zero metre आ गया। ठीक है, इस सबका वॉल्यूम निकाल सकते हैं, तीनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास आएगा zero point three four five metre cube. ठीक है, अब डेंसिटी निकालने के लिए हमें पता होनी चाहिए कि बी जो आरसीसी की डेंसिटी होती है वो होती है चौबीस सौ के जी पर मीटर क्यूब। ठीक है ना, अब हमें डेड लोड निकालना है, तो किस तरीके से निकाल सकते हैं कि जो आपका वॉल्यूम आया है उसका मल्टीप्लाई कर दीजिए डेंसिटी से, तो वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, तो मास निकल जाएगा आपका, तो कितना आया आपका आठ सौ अट्ठाईस के जी। ठीक है, ये था आपका डेड लोड। अब हम देखते हैं इसका लाइव लोड। देखिए, लाइव लोड समझने के लिए आपको इसका जो स्लैब है इसके बारे में हमने आपको बताया कि लाइव लोड कैसे निकाल सकते हैं। तो साइज ऑफ स्लैब तीन बाय पाँच का है, विड्थ है बारह सेंटीमीटर की, तो अगेन इसका हम वॉल्यूम एरिया निकाल लेते हैं, लेंथ है आपका, विड्थ है, तो एरिया कितना हो गया फिफ्टीन मीटर स्क्वायर। फिर हमने किया कि कंसिडर लाइव लोड टू हंड्रेड के जी पर मीटर स्क्वायर, हमने ये वैल्यू कंसिडर की है। ठीक है ना, लेकिन जब हम डिजाइन करते हैं तो हमें एक चीज़ का वैल्यू पता होना चाहिए, उसके थ्रू हम लाइव लोड निकाल सकते हैं। ठीक है, अब हम एरिया से आपका लाइव लोड को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास वैल्यू हो जाएगी थर्टी टू हंड्रेड के जी। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका लाइव लोड। ठीक है ना, ऐसे तो हम डिजाइन के तौर पर इसको सारा कैलकुलेट करते हैं, लेकिन एक मैनुअल कैलकुलेट करने का यही सबसे आसान तरीका है। तो आई होप आपको ये Video समझ में आया है। ठीक है ना, ऐसे ही Video को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन स्टूडेंट सबसे पहले आपके पास पहुंचे। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for the watching.